राज्य कार्यपालिका मंत्रिपरिषद, वास्तविक कार्यपालिका मंत्रिपरिषद। संविधान द्वारा राज्यों में भी संसदात्मक शासन व्यवस्था स्थापित की गई है और संसदात्मक शासन में राज्य की वास्तविक कार्यपालिका शक्ति मंत्रिपरिषद में निहित होती है, जो कि राज्य की विधानसभा के प्रति उत्तरदायी होती है। संविधान के अनुच्छेद एक के अनुसार उन बातों को छोड़कर जिसमें राज्यपाल स्वविवेक से कार्य करता है, अन्य कार्यों के निवारण में उसे सहायता प्रदान करने के लिए एक मंत्रिपरिषद होगी, जिसका प्रधान मुख्यमंत्री होगा। राज्य मंत्रिपरिषद की रचना या गठन, मुख्यमंत्री की नियुक्ति। मुख्यमंत्री की नियुक्ति राज्य के मंत्रिपरिषद के गठन का प्रथम चरण है। अनुच्छेद एक सौ चौंसठ में कहा गया है कि राज्यपाल मुख्यमंत्री की नियुक्ति करेगा और फिर मुख्यमंत्री की सलाह से अन्य मंत्रियों की नियुक्ति करेगा। इस संबंध में निश्चित परंपरा यह है कि राज्यों की विधानसभा के बहुमत दल के नेता को मुख्यमंत्री पद पर नियुक्त किया जाता है, लेकिन यदि राज्य की विधानसभा में किसी एक राजनीतिक दल को स्पष्ट बहुमत प्राप्त न हो अथवा बहुत बहुमत प्राप्त दल या विभिन्न दलों द्वारा बनाए गए किसी संयुक्त मोर्चे का कोई निश्चित नेता न हो तो राज्यपाल मुख्यमंत्री की नियुक्ति में अपने विवेक का प्रयोग कर सकता है। मंत्रियों का चयन। मंत्रियों के चयन का मुख्यमंत्री ही करता है और वह मंत्रियों के नाम तथा उसके विषयों की सूची राज्यपाल को देता है। व्यवहार के अंतर्गत गत दो दशक में राज्यों में बहुत बड़े आकार वाली मंत्रिपरिषदों का गठन किया गया। अतः इक्यानवे संवैधानिक संशोधन 2003 के आधार पर व्यवस्था की गई कि राज्य में मुख्यमंत्री सहित राज्य मंत्रिपरिषद के सदस्यों की संख्या विधानसभा की कुल सदस्य संख्या के 15 प्रतिशत से अधिक नहीं हो सकती। जनसंख्या की दृष्टि से छोटे और विधानसभा की कम सदस्य संख्या वाले राज्यों को दृष्टि में रखते हुए व्यवस्था की गई है कि इन राज्यों में मुख्यमंत्री सहित बारह मंत्री हो सकते हैं। मंत्रियों के चयन में मुख्यमंत्री कई बातों का ध्यान में रखते हैं, जैसे राज्य के सभी क्षेत्र और वर्गों को मंत्रिपरिषद में न्याय संगत ढंग से प्रतिनिधित्व दिया जाता है। सामान्यतः मुख्यमंत्री द्वारा अपने ही दल में से मंत्रिपरिषद का निर्माण किया जाता है, जिससे मंत्रिपरिषद एक इकाई के रूप में कार्य कर सके। मंत्रिपरिषद में दल के प्रभावशाली सदस्यों को स्थान दिया जाता है, जिससे मुख्यमंत्री को दल का विश्वास प्राप्त रहे।
मंत्रिपरिषद में ऐसे सदस्यों को स्थान दिया जाता है जो मुख्यमंत्री के विश्वास पात्र हों और उसके नेतृत्व को प्रसन्नता के साथ स्वीकार करते हैं। ऐसे व्यक्तियों को लिया जाता है जिसमें प्रशासनिक योग्यता हो और जो कानून निर्माण तथा प्रशासन के दायित्व को पूरा कर सके एवं विधानमंडल में स्थिति का सामना कर सके। मंत्रियों की योग्यता। मंत्रिपरिषद के सभी सदस्यों के लिए आवश्यक है कि वह विधानमंडल के किसी सदन के सदस्य हों। यदि कोई व्यक्ति मंत्रिपरिषद पर नियुक्ति के समय विधानमंडल का सदस्य नहीं है तो उसके लिए छः माह के भीतर विधानमंडल की सदस्यता प्राप्त करना आवश्यक होता है। ऐसे करने में असफल रहने पर मंत्री पद छोड़ना होता है। मंत्रियों का कार्य विभाजन। राज्यपाल मंत्रिपरिषद मुख्यमंत्री के परामर्श के अनुसार मंत्रियों में कार्य विभाजन करता है। मंत्री के अधिकारों के अंतर्गत प्राय एक ही प्रमुख विभाग, किंतु कभी कभी एक से अधिक विभाग भी रहते हैं। मंत्रियों के अतिरिक्त प्रत्येक विभाग में सचिव, अतिरिक्त सचिव, संयुक्त सचिव, उप सचिव तथा लिपिक आदि स्थायी पदाधिकारी होते हैं। मंत्रियों द्वारा शपथ ग्रहण। पद ग्रहण के पूर्व मुख्यमंत्री को राज्यपाल के समक्ष दो शपथें लेनी होती है। पहली पद के कर्तव्यों की, दूसरी गोपनीयता की। मंत्रियों की श्रेणियाँ। राज्यों के मंत्रिपरिषद में मंत्रियों की तीन श्रेणियाँ होती है। कैबिनेट मंत्री या मंत्रिमंडल के सदस्य, राज्य मंत्री और उप मंत्री। कैबिनेट के सदस्य सबसे अधिक महत्वपूर्ण होते हैं और कैबिनेट के द्वारा ही सामूहिक रूप से शासन की नीति का निर्धारण किया जाता है। दूसरे स्तर पर राज्य मंत्री होते हैं। कुछ राज्य मंत्री को तो स्वतंत्र रूप से किसी विभाग के प्रधान की स्थिति प्राप्त हो जाती है और कुछ राज्य मंत्री कैबिनेट मंत्री के कार्य में हाथ बांटते हैं। राज्य मंत्री के बाद उपमंत्री आते हैं, जो कि कैबिनेट मंत्री के सहायक के रूप में कार्य करते हैं। मंत्रियों की इन श्रेणियों के आधार पर ही मंत्रिमंडल और मंत्रिपरिषद में अंतर समझा जा सकता है। प्रथम स्तर के मंत्रियों को सामूहिक रूप से मंत्रिमंडल या कैबिनेट कहते हैं और तीनों ही स्तरों के मंत्रियों को सामूहिक रूप से मंत्रिपरिषद कहते हैं। इस प्रकार मंत्रिमंडल या कैबिनेट एक छोटी लेकिन एक बहुत अधिक महत्वपूर्ण इकाई है। मंत्रिपरिषद एक बड़ी इकाई है। मंत्रिमंडल चक्र के भीतर चक्र है। मंत्रियों के वेतन और भत्ते। मंत्रियों के वेतन तथा भत्ते राज्य के विधानमंडल द्वारा निश्चित किए जाते हैं। अतः भारतीय संघ के विभिन्न राज्यों में इस संबंध में स्थितियों में भेद है। मंत्रियों को वेतन के अतिरिक्त अन्य भत्ते, निवास के लिए मुफ्त सुविधा व अन्य सुविधाएँ प्राप्त होती हैं।
मंत्रिपरिषद का कार्यकाल मंत्रिपरिषद का कार्यकाल विधानसभा के विश्वास पर निर्भर करता है। सामान्य तौर पर मंत्रिपरिषद का अधिकतम कार्यकाल पाँच वर्ष का हो सकता है, क्योंकि विधानसभा का कार्यकाल सामान्य तौर पर मंत्रिपरिषद का अधिकतम कार्यकाल पाँच वर्ष का ही होता है। विधानसभा का कार्यकाल भी पाँच वर्ष का ही है। व्यक्तिगत रूप में किसी मंत्री का कार्यकाल मुख्यमंत्री के उसमें विश्वास पर निर्भर करता है। सामूहिक उत्तरदायित्व। मंत्रिपरिषद सामूहिक रूप से विधानसभा के प्रति उत्तरदायी होता है, अर्थात मंत्रिपरिषद के सदस्य साथ साथ ही डूबते हैं और तैरते हैं। यदि विधानसभा किसी मंत्री के विरुद्ध प्रस्ताव पारित कर दे या किसी मंत्री द्वारा रखे गए विधेयक को अस्वीकार कर दे तो समस्त मंत्रिपरिषद को त्याग पत्र देना होता है। इस प्रकार मंत्रिपरिषद के द्वारा जो निर्णय लिए जाते हैं, सभी मंत्रियों को उनके समर्थन करना होता है, चाहे व्यक्तिगत रूप में वह इस निर्णय से सहमत हो या न हो। नीति संबंधी मामलों में भी मंत्रिपरिषद का सामूहिक उत्तरदायित्व होता है, लेकिन किसी मंत्री के भ्रष्ट आचरण या व्यक्तिगत दोष के लिए संबंधित मंत्री ही उत्तरदायी है, समस्त मंत्रिपरिषद नहीं। मंत्रिपरिषद की कार्य प्रणाली। मंत्रिपरिषद की सबसे अधिक महत्वपूर्ण इकाई मंत्रिमंडल है और मंत्रिमंडल ही सभी महत्वपूर्ण मामलों में निर्णय लेता है। मंत्रिमंडल की बैठकें प्राय सप्ताह में एक बार होती है। वैसे मुख्यमंत्री जब चाहे तब उसकी बैठक बुला सकता है। इस बैठक की अध्यक्षता मुख्यमंत्री करता है और मुख्यमंत्री की अनुपस्थिति में वरिष्ठ मंत्री बैठक का कोरम गणपूर्ति नहीं होती। मंत्रिमंडल की कार्यवाही के दो प्रमुख नियम हैं, सामूहिक उत्तरदायित्व और गोपनीयता। मंत्रिमंडल की बैठकों में सामान्यतः सभी निर्णय एक मत से लिए जाते हैं। मतभेद की स्थिति में पारस्परिक विचार विमर्श के आधार पर किसी एक निर्णय को अपना लिया जाता है और वह निर्णय सभी मंत्रियों का संयुक्त निर्णय माना जाता है। यदि कोई मंत्री इसे स्वीकार करने में स्वयं को असमर्थ पाता है तो उसे त्याग पत्र देना होता है। मंत्रिपरिषद के प्रत्येक सदस्य द्वारा गोपनीयता की शपथ ली जाती है और मंत्रिपरिषद की कार्रवाई तथा निर्णय गुप्त रखे जाते हैं। यदि कोई गोप मंत्री गोपनीयता को भंग करता है तो उसे त्यागपत्र देना होता है। बजट के संबंध में इस नियम का और अधिक कड़ाई से पालन किया जाता है। मंत्रिपरिषद की शक्तियाँ और कार्य। यद्यपि संविधान के अनुच्छेद एक सौ तिरसठ में मंत्रिपरिषद का कार्य राज्यपाल को सहायता और परामर्श देना ही बताया गया है, किंतु वास्तविक स्थिति इसके विपरीत ही है। संविधान के द्वारा राज्यपाल को राज्य शासन के संबंध में जो शक्तियाँ प्रदान की गई हैं, व्यवहार में उन सब का उपयोग मंत्रिपरिषद के द्वारा ही किया जाता है। मंत्रिपरिषद शासन संबंधी सभी महत्वपूर्ण निर्णय लेती है और मुख्यमंत्री इन निर्णयों से राज्यपाल को सूचित करता है। राज्यपाल इस प्रक्रिया में मुख्यमंत्री को परामर्श अवश्य ही देता है। राज्य की कार्यपालिका शक्ति मंत्रिपरिषद में निहित है। मंत्रिपरिषद को कई तरह के कार्य और शक्तियाँ प्रदान की गई हैं। शासन की नीति का निर्धारण करना। मंत्रिपरिषद का सबसे अधिक महत्वपूर्ण कार्य शासन की नीति निर्धारण करना है। चाहे गृह विभाग हो या शिक्षा, स्वास्थ्य अथवा कृषि, शासन की नीति का निर्धारण मंत्रिपरिषद के द्वारा किया जाता है। मंत्रिपरिषद न केवल नीति निर्धारण करती है, वरन उसे कार्य रूप में भी परिणत करती है। उच्च पदों पर नियुक्ति के संबंध में राज्यपाल को परामर्श। संविधान के अनुसार राज्यपाल महाअधिवक्ता, राज्य लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष और सदस्य तथा अन्य उच्च अधिकारियों की नियुक्ति करता है। व्यवहार के अंतर्गत राज्यपाल के द्वारा ये सभी नियुक्तियाँ मंत्रिपरिषद के परामर्श के आधार पर की जाती हैं। मंत्रिपरिषद ही राष्ट्रपति को उच्च न्यायालय के न्यायाधीश की नियुक्ति के संबंध में परामर्श देता है। विधानमंडल में शासन का प्रतिनिधित्व। विधानमंडल की बैठकों में मंत्रीगण शासन का प्रतिनिधित्व करते हैं। मंत्रीगण विधानसभा और विधान परिषद में उपस्थित होकर सदस्यों के प्रश्न तथा आलोचना का उत्तर देने और शासन की नीति का समर्थन करते हैं। कानून निर्माण का कार्यक्रम निश्चित करना। मंत्रिपरिषद न केवल शासन वरन कानून निर्माण के क्षेत्र में भी महत्वपूर्ण भूमिका अदा करता है। यदि ये कहा जाए कि मंत्रिपरिषद विधानमंडल की सहमति से कानून का निर्माण करता है तो इसमें कुछ अनुचित न होगा। विधानमंडल में कौन कौन से विधेयक तथा किस क्रम में प्रस्तुत किए जाए, इसका निर्णय मंत्रिपरिषद को ही करना होता है। प्राय अधिकांश विधेयक शासन की ओर से ही प्रस्तुत किए जाते हैं। मंत्रिपरिषद अपने बहुमत के बल पर ही इन्हें स्वीकृत करती है। इस प्रकार मंत्रिपरिषद कानून निर्माण के क्षेत्र में विधानसभा का नेतृत्व करती है। बजट तैयार करना। राज्य का वार्षिक बजट वित्तीय वर्ष के प्रारंभ से पूर्व वित्त मंत्री के द्वारा विधानसभा में प्रस्तुत किया जाता है, लेकिन ये बजट मंत्रिपरिषद द्वारा निश्चित की गई नीति के आधार पर ही तैयार किया जाता है। बजट के पारित कराने का उत्तरदायित्व भी मंत्रिपरिषद का ही होता है। संक्षेप में मंत्रिपरिषद राज्य के प्रशासन की सबसे अधिक महत्वपूर्ण इकाई है। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।